तो दोस्तों आज है ट्वेंटी नवंबर 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे दो ऐसे इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर के बारे में जिसमें लास्ट एक महीने पे काफ़ी बढ़िया रिटर्न कमा के दिया अपने शेयर होल्डर को। और आज के दिन दोस्तों ये दोनों ही कंपनी के अंदर काफ़ी गिरावट देखने को मिला। जैसे कि एक हो गया आपका BSE लिमिटेड जिसमें आज क्लोजिंग हुआ है दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये पे, लगभग five point six three percent गिरावट के साथ। और दूसरा कंपनी हो गया CDSL जिसमें आज क्लोजिंग हुआ है एक हज़ार सात सौ चालीस रुपये पे, लगभग two point two zero percent गिरावट के साथ। और इस बात का अलर्ट भी मैं आपको कल शाम पे एक वीडियो पे बार बार मेंशन किया था कि ये कुछ कंपनी से इसके ऊपर आप नजर रखिए, नौ बज के पंद्रह मिनट पे आप जैसे बाजार ओपन होगा ऐसा कुछ थंबनेल भी था, इसके अंदर गिरावट होने का चांस है, ऐसा कुछ मैं मेंशन किया था। अब देखिए यहाँ पे गिरावट क्यों हुआ, आगे हम एक्सप्लेन करेंगे। साथ ही साथ शेयर होल्डर के लिए खास करके इसमें अगर और गिरावट हो गया तो कहाँ तक गिर सकता है, ठीक है। तो ये सारे जो इंपॉर्टेंट सवाल है इसका जवाब इस वीडियो में हम ढूंढेंगे, चर्चा करेंगे इसी बारे में। तो आइए देख लेते हैं गिरावट के पीछे रीजन क्या है। तो एक एक करके एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहली बात है BSE लिमिटेड। तो BSE लिमिटेड की शेयर लास्ट एक महीने पे अगर देखा जाए एकदम बॉटम से लेकर टॉप तक लगभग 41% का रिटर्न दिया। ये तो दोस्तों एक महीने हो गया, बट ये जो मोमेंटम हमें लगभग देखा जाए डेढ़ से दो महीने पहले से ही देखने को मिल रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो, मैं आपको थोड़ा शॉर्ट फ्रेम में दिखाता हूँ तभी आपको समझ आ जाएगा। जैसे कि देखिए ट्वेंटी सितंबर से अगर हम बात करें, देखिए ट्वेंटी सॉरी ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर की बात करें और आज हो गया आपका नवंबर, ट्वेंटी नवंबर, ठीक है। तो ये दोनों के अंदर अगर हम गैप की बात करें लगभग हंड्रेड परसेंट रिटर्न दिया। तो आप समझ सकते हो कि दो महीने के भीतर भीतर अगर कोई कंपनी हंड्रेड परसेंट के रिटर्न देता है तो आप इससे ज़्यादा क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो एक कंपनी से, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखिए एक लेवल जाने के बाद हमेशा हर एक कंपनी के शेयर में गिरावट होता ही है। तो ये एक बेसिक सा चीज़ है कि प्रॉफिट बुकिंग होता है। तो आज हमें जो BSE लिमिटेड के शेयर में देखने को मिला वो एक नेचुरल सी प्रॉफिट बुकिंग है जो कि होना भी चाहिए, तभी देखिए न्यू इन्वेस्टर्स एंट्री लेगा, बड़े इन्वेस्टर्स एंट्री लेगा। अदरवाइज शेयर अगर ऊपर की तरफ मूव करता गया तो कहीं ना कहीं वो एक टाइप का मैनिपुलेशन टाइप का लगता है। बाकी बात करें CDSL, यहाँ पे भी लास्ट एक महीने पे सेम टू सेम चीज़ हमें देखने को मिला। अगर आप देखोगे एकदम बॉटम से लेकर टॉप तक, यानी लगभग तीन हफ्तों के भीतर भीतर शेयर ने बयालीस परसेंट यानी फोर्टी टू परसेंट का रिटर्न दिया। और सेम चीज़ अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर हम अक्टूबर 26 अच्छा उसके पहले से अगर हम पकड़ ले फर्स्ट सितंबर से अभी एकदम टॉप बॉटम से लेकर टॉप तक, देखिए सिक्सटी वन परसेंट का रिटर्न दिया। तो आप समझ सकते हो कि लगभग दो ढाई महीने पे सिक्सटी वन परसेंट रिटर्न मतलब आउटस्टैंडिंग रिटर्न माना जाता है, ठीक है। तो बेसिकली दोनों ही शेयर में आज एक तरफा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला, ह्यूज प्रॉफिट देने के बाद, मतलब अच्छा खासा रिटर्न देने के बाद। अब बेसिकली देखिए आपके दिमाग में सवाल ये तो आया होगा जरूर कि ये तो चलो ठीक है, कंपनी अच्छी कंपनी है, बट शेयर में इतना तेज़ी हुआ क्यों था कि प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला। तो देखिए इसके पीछे जो रीज़न है बड़े ही सिंपल है, इसके पहले भी मैं आपको कवर किया था, मतलब ये पुराना न्यूज़ है, फिर भी आप देख लीजिए ताकि आपका कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाए। तो देखिए BSE raises transaction fee on equity derivatives. Derivatives मतलब क्या? फ्यूचर एंड ऑप्शन, जो कि हम ट्रेडिंग करते हैं, ठीक है। जो ट्रेडर्स हैं उन्होंने यहाँ पे समझ गया कि डेरिवेटिव्स का मतलब क्या है। जिन्होंने बस न्यू इन्वेस्टर्स उनके लिए मैं बोल रहा हूँ, डेरिवेटिव्स मतलब फ्यूचर एंड ऑप्शन को शॉर्ट में डेरिवेटिव्स कहा जाता है। फ्रॉम फर्स्ट नवंबर, तो फर्स्ट नवंबर से क्या चेंज हो रहा है कि जो ट्रांजैक्शन चार्जेस है, फीस है, वो दोस्तों बढ़ा रहा है। कौन बढ़ा रहा है? BSE. और एक बात दोस्तों यहाँ पे जो कि मेंशन नहीं किया, जैसे कि आपको मालूम होगा अगर आपको कोई भी आ, मतलब फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेडिंग करना है, आप अक्सर किसको पिक करते हो? ज़्यादा चांस है कि आप बैंक निफ्टी को पिक करते हो, ज़्यादा चांस है आप निफ्टी फिफ्टी को पिक करते हो। बट आज ही के दिन दोस्तों BSE ने भी अपना जो फ्यूचर एंड ऑप्शंस है वो लॉन्च किया, जिसके चलते क्या हो रहा है कि इसका जो मार्केट शेयर है वो लगातार इंक्रीज हो रहा है। अब क्योंकि मार्केट शेयर इंक्रीज हो रहा है, ऑटोमेटिकली उसमें कंपनी को फ़ायदा मिल रहा है, जिसके कारण हमने देखा कि इस बार यानी क्वार्टर टू में कंपनी का परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया था, ठीक है। ओवरऑल बात करें परफॉर्मेंस में काफ़ी अच्छा जब देखने को मिला। But at the same time ये जो दोनों कंपनी अच्छा खासा रिटर्न देते थे, इसका जो वैल्यूएशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव बन चुका है। जैसे कि आप देख सकते हो इसका जो पी रेशियो, सबसे पहले बात ये देखिए BSE लिमिटेड का जो पी रेशियो आज के डेट में हो चुका है 88.1 के आसपास। बाकी बात करें आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक है, डिसेंट टाइप का है, बट पी रेशियो जो है, पीबी रेशियो जो है वो काफ़ी बढ़ चुका है। एट द सेम टाइम ये भी देख लीजिए cdsl का भी देखिए पी रेशियो जो कि आज से लगभग दो महीने पहले लगभग थर्टी के नीचे था, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी एट परसेंट के आसपास था। अभी की बात करें देखिए इसका जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है 57.1 के आसपास पहुंच चुका है। बाकी बात करें आर ओ सी आर ओ ई ठीक ठाक है, मतलब एक तरफा देखा जाए कि इसका अच्छा खासा रिटर्न देने के साथ साथ दोनों ही शेयर का जो वैल्यूएशन है वो काफ़ी एक्सपेंसिव हो चुका है और उसके साथ साथ कहीं ना कहीं देखिए एक टाइप का प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला। तो ये हो गया दोस्तों मेन कॉज गिरावट के पीछे। But at the same time मैं आपको ये भी बोलूँगा कि दोनों ही बहुत ही फास्ट ग्रोइंग सेक्टर। आज की डेट पे अगर हम बात करें, इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है, यहाँ पे लगातार देखिए लोग जागरूक हो रहा है। किस बेसिस पे जागरूक हो रहा है? इन्वेस्ट करने के लिए। चाहे आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करें, चाहे आप दोस्तों इक्विटी मार्केट में इन्वेस्ट करें या म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करें, करने के लिए कुछ तो चाहिए, प्लेटफॉर्म चाहिए। अब चलो जिस वजह से हमने देखा एंजल वन का शेयर बढ़ रहा है, जीरोधा का वैल्यूएशन बढ़ रहा है, अपस्टॉक्स का बढ़ रहा है, ग्रो का बढ़ रहा है। But at the same time अगर आप कोई शेयर को परचेज करते हो या कोई डेरिवेटिव्स को परचेज करते हो, उसमें दोस्तों जो एक्सचेंज के थ्रू आप परचेज करते हो उसको भी कुछ चार्जेस देना पड़ता है, जिसके कारण हमने देखा चाहे cdsl की बात करें, BSE की बात करें, इसको भी फायदा मिल रहा है। तो होपफुली दोस्तों मैं क्लियर कर सका कि आपका जो भी डाउट्स है कि क्यों शेयर में तेज़ी देखने को मिला और क्यों आज गिरावट हुआ है ये दोनों कंपनी की शेयर के अंदर। अब चले दोस्तों मैं आपको सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न को लेकर चलता हूँ, वहाँ पर जाके इस टॉपिक को और आगे इंक्रीज करेंगे, मतलब और आगे बढ़ाएंगे कि आगे कहाँ तक गिर सकता है। पहले BSE लिमिटेड की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न शुरुआत करेंगे एनालिसिस, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा आज लगभग साढ़े पाँच छः परसेंट के आसपास करेक्शन हुआ BSE की शेयर के अंदर। उसके बावजूद भी इसका आरएसआई इंडेक्स देखिए 70 के ऊपर आपको नजर आएगा, 70.40।
यानी आज भी गिरावट के बाद शेयर जो है एक्सपेंसिव जोन पे है, यानी ओवरबॉट जोन पे है और आगे दोस्तों गिरावट हो सकता है। तो चलिए ये तीन महीने के चार्ट पैटर्न को हम थोड़ा शॉर्ट फ्रेम में कर लेते हैं ताकि आपको इंडिकेटर वाइज अच्छे से समझ आ जाए। तो देखिए ये मैंने आपके सामने ओपन किया लास्ट एक महीने की कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न, जो कि फोर आवर की यहाँ पे जो कैंडल्स है वो फोर आवर की चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग जो नीचे की तरफ इंडिकेटर्स, ये जो ब्लू कलर का लाइन आपको दिख रहा है ये हो गया बेसिकली ट्वेंटी डेज़ की ईएमए, उसके नीचे देखिए ये हो गया आपका फिफ्टी डेज़ की ईएमए। तो ये जो इंडिकेटर्स है इसके ऊपर बेस करके देखिए, इसके पहले भी हमने देखा था, आज नहीं इसके पहले भी थोड़ा थोड़ा करेक्शन हमें कभी कभार देखने को मिला था। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जब शेयर ऊपर आया था फिर हल्का करेक्शन हुआ तो इसी लाइन के ऊपर सपोर्ट मिला था। सेम चीज़ देखिए ऊपर आया, थोड़ा सा नीचे पहुंचा, इसी लाइन के ऊपर ही सपोर्ट मिला, फिर देखिए ऊपर आया। और आज की डेट पे देखिए ये जो नंबर्स है जिसका नंबर मतलब ये जो लाइन्स है जिसका नंबर निकल कर रहा है दो हज़ार एक सौ बासठ, यानी अप्रॉक्सीमेटली पकड़ लीजिए दो हज़ार एक सौ पचास, ठीक है। इसी लेवल का आसपास एक बढ़िया सपोर्ट है BSE की शेयर के लिए और आपके लिए भी मैं बोलूँगा ये एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी है एंट्री लेने के लिए। बाकी बात करें देखिए कंपनी अच्छी कंपनी जरूर है, बट हाँ शॉर्ट फ्रेम में काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया तो हो सकता है कि और आगे डिप में करेक्शन हो सकता है। तो सबसे अलग सपोर्ट लेवल तो ये हो गया, उसके बाद दोस्तों 2000 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल बन सकता है। तो यहाँ पे हमें चार्ट पैटर्न या इंडिकेटर्स को बेस करके दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट मिला, एक हो गया आपका 2150, दूसरा सपोर्ट मिला 2000। ये दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है BSE के केस में अगर और ज़्यादा गिरावट हो जाता है। At the same time CDSL की बात करें, यहाँ पे भी देखिए लास्ट कुछ दिनों पे कमजोरी देखने को मिला। इवन आज से लगभग डेढ़ महीने पहले भी जब शेयर ऊपर की तरफ मूव किया था फिर देखिए हल्का सा नीचे करेक्शन हुआ था, ये कहीं ना कहीं ब्लू कलर और रेड कलर की लाइन के बीच में सपोर्ट मिला था। उसके बाद देखिए अल्टीमेटली शेयर में तेजी हुआ और देखते देखते शेयर अपना ऑल टाइम हाई पे पहुंच चुका है। लास्ट कुछ दिनों पे थोड़ा cdsl के अंदर भी कमजोरी था और शेयर में थोड़ा थोड़ा नीचे मूव करने लगा। तो इसका अगर हम शॉर्ट फ्रेम का चार्ट पैटर्न ओपन करें तो cdsl के अंदर दोस्तों आप देख सकते हो ये जो शॉर्ट फ्रेम की चार्ट पैटर्न में यानी फोर आवर्स की चार्ट पैटर्न में इसका जो ट्वेंटी डेज़ की ईएमए है उसके ऊपर आज कहीं ना कहीं क्लोजिंग दिया। तो कल अगर दोस्तों ये जो ट्वेंटी डेज़ की ईएमए ये ब्रेक करके नीचे पहुंच जाता है तो I think कि नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनेगा मैं आपको थोड़ा इंडिकेटर्स के ऊपर बेस करके दिखाता हूँ। ये देखिए आज से लगभग दो दिन पहले लास्ट ट्रेडिंग वीक पे भी हमने देखा था थोड़ा एकदम नीचे से ड्रॉप हुआ था। तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट नंबर्स निकल कर है अप्रॉक्सीमेटली 1650 के आसपास, ठीक है। तो ये एक अच्छा सपोर्ट लेवल बन सकता है cdsl की शेयर के लिए, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट जो मैं आपको लेवल्स बता दिया जो कि इंडिकेटर्स के ऊपर बेस करके, चार्ट पैटर्न के ऊपर बेस करके। फिर भी दोस्तों अगर आपका कोई डाउट्स वगैरह है आप जरूर मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो, और कोई भी शेयर के बारे में कोई टॉपिक के बारे में जानना है तो जरूर कमेंट थ्रू के आ, मतलब कमेंट के थ्रू यहाँ पे बता सकते हो मुझे। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।